नमस्कार, मेरा नाम ज्ञानेश्वर है और आप देख रहे हैं बिहार झारखंड के सबसे बड़े YouTube news channel live cities को। लगातार इलेक्शन ब्रेकिंग के साथ Live Cities आपके सामने हाजिर है और इस वक्त की सबसे बड़ी ब्रेकिंग ये कि mahagathbandhan ने पहले चरण के सभी चार लोकसभा क्षेत्रों के उम्मीदवार तय कर लिए हैं और उन्हें नामांकन पत्र भरने को सिंबल दिए जा चुके हैं। तीन की चर्चा हमने आपको पहले ही बता दी थी कि गया से जीतन राम मांझी चुनाव लड़ेंगे, जो हम पार्टी के संस्थापक हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। ठीक इसी तरीके से जमुई से भूदेव चौधरी चुनाव लड़ेंगे, जो रालोसपा के उम्मीदवार होंगे, रालोसपा के स्टेट प्रेसिडेंट हैं, चिराग पासवान के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे। और औरंगाबाद से उपेंद्र प्रसाद हम पार्टी के उम्मीदवार होंगे, जीतन राम मांझी की पार्टी हम के। औरंगाबाद की सीट mahagathbandhan में हमने कांग्रेस से छीन ली है। तो अब इस वक्त की सबसे बड़ी इलेक्शन ब्रेकिंग Nawada की है। Nawada पर राष्ट्रीय जनता दल चुनाव लड़ेगा और राजद को यहां उम्मीदवार कोई और नहीं, Rajballabh Yadav की पत्नी Vibha Devi मिली हैं। Rajballabh Yadav का परिचय देने की जरूरत नहीं है। Rajballabh Yadav वे ही हैं जो Nawada के विधायक थे। उनकी सदस्यता इसलिए खत्म हुई कि वे रेप के केस में सजा के हकदार बने और वे सजा काट रहे हैं। तो राजद को Nawada में कोई दूसरा उम्मीदवार नहीं मिला। राजद ने Rajballabh Yadav की पत्नी Vibha Devi को ही लोकसभा का चुनाव लड़ने का निर्णय किया है। तो Vibha Devi Nawada में राजद से प्रत्याशी होंगी और वे लोजपा की बीना देवी के खिलाफ चुनाव लड़ेंगी। मतलब Nawada में मुकाबला बीना देवी बनाम Vibha Devi का होने जा रहा है। ठीक इसी तरीके से आपको पता है कि Rajballabh Yadav की जब सदस्यता समाप्त हुई रेप केस में सजा मिलने के बाद, तो यहाँ विधानसभा की रिक्ति हुई। तो विधानसभा की रिक्ति होने के बाद 11 अप्रैल को यहाँ बिहार विधानसभा के लिए भी उपचुनाव होना है Nawada विधानसभा क्षेत्र में। तो Nawada विधानसभा क्षेत्र में mahagathbandhan में सीट बंटवारे के तहत हमको प्राप्त हुआ है, जीतन राम मांझी की पार्टी हमको प्राप्त हुआ है और यहाँ Dhirendra कुमार सिन्हा उर्फ मुन्ना उम्मीदवार होंगे हम के Nawada विधानसभा के उपचुनाव के लिए। Dhirendra कुमार सिन्हा उर्फ मुन्ना के बारे में कहा जा रहा है कि वे हम पार्टी के संस्थापक सदस्यों में शामिल रहे हैं और उनकी महत्वपूर्ण भूमिका रही है, इसलिए यह निर्णय लिया गया है। तो इस तरीके से mahagathbandhan ने पहले चरण के सभी उम्मीदवारों के नाम तय कर लिए हैं और उन्हें सिंबल दिए जा चुके हैं। Nawada में Raj Ballabh Yadav की पत्नी Vibha Devi ही चुनाव लड़ेंगी। अब इस पर देखिएगा कि जदयू कटाक्ष जरूर करेगा कि उन्हें और कोई नहीं मिला, वो Rajballabh Yadav की पत्नी ही मिली। Rajballabh Yadav रेप की रेप के आरोप में, अब रेप का आरोप नहीं कहा जाएगा, कोर्ट ने उन्हें सजा सुना दी है तो वे जेल में सजा काट रहे हैं। तो Vibha Devi बनाम बीना देवी, बीना देवी जो जिन्हें लोजपा का टिकट मिला है वे surajbhan singh, बाहुबली surajbhan singh की पत्नी है। आपको पता है कि Nawada में गिरिराज सिंह का टिकट कट गया, उन्हें चुनाव लड़ने के लिए बेगूसराय भेजा जा रहा है। तो इस तरीके से Nawada की स्थिति स्पष्ट हो गई है, सारे उम्मीदवार स्पष्ट हो गए हैं और जो भी आगे इलेक्शन ब्रेकिंग होगी सबसे पहले आपको Live Cities बताएगा, तो देखते रहिए Live Cities को। यदि अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी कर लीजिए। धन्यवाद।